राजस्थान के मुख्यमंत्री bhajanlal sharma लगातार तमाम बड़ी-बड़ी कोशिशें कर रहे हैं कि कैसे भी करके राज्य में वह अपने वर्चस्व को बना पाएं। जिस तरह से राज्य में वर्चस्व रहा है, मुख्यमंत्री रह चुके जादूगर कहे जाने वाले अशोक गहलोत का, तो वहीं महारानी पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara raje सिंधिया का। राजस्थान में भजनलाल की सरकार को बने हुए अब एक महीना हो चुका है। बीते साल 2023 में 15 दिसंबर के दिन बतौर मुख्यमंत्री इन्होंने शपथ ग्रहण की और 30 दिसंबर को मंत्रिमंडल का गठन हुआ, फिर विभागों का बंटवारा हुआ। ऐसे में देखा जाए तो bhajanlal sharma तमाम कोशिशों में जुटे हुए हैं, लेकिन सवाल खड़े होते हैं कि भजनलाल तो मुख्यमंत्री बन गए, लेकिन vasundhara raje सिंधिया जिनकी नाराजगी जग जाहिर हो चुकी है, उनके लिए बीजेपी आलाकमान का क्या कोई खास प्लान है या फिर नहीं? लोकसभा चुनाव में उन्हें कोई जिम्मेदारी मिलेगी या फिर नहीं, या फिर vasundhara raje सिंधिया अगर ऐसे ही चुप रहती हैं तो उन्हें साइडलाइन किया जाएगा। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। दरअसल vasundhara raje सिंधिया जो इस वक्त बीजेपी आला कमान के द्वारा जो रणनीतियां बनाई जा रही हैं, जो बैठकें की जा रही हैं, उनसे कहीं ना कहीं नदारत नजर आ रही हैं। हाल ही में राजस्थान में प्रदेश कार्य समिति की बैठक हुई और इस बैठक में तमाम दिग्गज नेता शामिल हुए। मुख्यमंत्री bhajanlal sharma से लेकर डिप्टी सीएम दिया कुमारी और डिप्टी सीएम प्रेमचंद बैरवा के अलावा कई दिग्गज नेताओं ने हिस्सा लिया इस बैठक में, लेकिन vasundhara raje सिंधिया इस बैठक का हिस्सा नहीं बनी। दावे तो ये तक किए गए कि उनकी बहू निहारिका की तबीयत ठीक नहीं है, इसके चलते वह इस बैठक का हिस्सा नहीं बनी। लेकिन vasundhara raje आखिरकार इस बैठक में शामिल क्यों नहीं हुई, इसकी सच्चाई तो सिर्फ और सिर्फ वही बता सकती हैं। फिलहाल देखा जाए तो सियासी जानकारों ने खुलकर अपनी बात रखी है कि आखिरकार, अ, vasundhara raje के लिए क्या कोई बड़ा प्लान हो सकता है बीजेपी का या फिर नहीं। सियासी जानकारों का मानना है कि बीजेपी लोकसभा चुनाव को लेकर राजस्थान में चुनावी तैयारी कर रही है, लेकिन vasundhara raje की क्या कोई भूमिका होगी, इसको लेकर कोई रणनीति अब तक सामने नहीं आई है। बीजेपी के केंद्रीय नेतृत्व ने फिलहाल अपने पत्ते नहीं खोले। आखिरकार vasundhara raje को लेकर प्लान क्या है? तो पार्टी के नेताओं का कहना है कि 2014 में बीजेपी जब सत्ता में आई तो वसुंधरा को केंद्र की राजनीति में आने के लिए कहा गया था, मगर उन्होंने इससे इनकार कर दिया। मोदी शाह जब पार्टी पर अपनी पकड़ मजबूत कर रहे थे तब vasundhara raje rajasthan में स्थानीय नेताओं, विधायकों और वफादारों के बीच बनी रहकर राज्य में बीजेपी को संभाल रही थी। अब माना यही जा रहा है कि vasundhara raje केंद्र की राजनीति में नहीं जाना चाहती। यदि ऐसा होता है तो फिर राजस्थान के cm bhajanlalsharma के लिए आने वाले दिनों में यहां पर मुश्किलें खड़ी कर सकती हैं। वो दिन कहीं ना कहीं मुश्किलों से भरे हुए रह सकते हैं। ऐसे में अब यहां पर vasundhara raje सिंधिया का जो गुट है वह भी यहां पर रणनीतियों से दूर है। सीएम की कार्यशैली से vasundhara raje के भविष्य पर अनिश्चितता छाई हुई है।
अब यहाँ पर यही देखना होगा कि आखिरकार vasundhara raje सिंधिया का राजनीतिक भविष्य क्या होगा, क्योंकि यहाँ पर विकल्प ये बचते हैं कि बीजेपी आलाकमान के सामने vasundhara raje अपने बेटे दुष्यंत सिंह के राजनीतिक भविष्य को लेकर भी चर्चा कर सकती हैं, खुद चुप रहकर विधायक बनी रह सकती हैं और अपने बेटे को लोकसभा चुनाव लड़वाती हुई नजर आ सकती हैं। फिलहाल देखा जाए तो वह झालावाड़ से सांसद हैं दुष्यंत सिंह, और दूसरी ही तरफ ये कहा जा रहा है कि लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला जी का कार्यकाल खत्म होने जा रहा है, तो ये पद vasundhara raje को मिल सकता है या फिर vasundhara raje राज्यपाल के पद पर भी नजर आ सकती हैं, क्योंकि उन्हें प्रस्ताव दिया गया विधानसभा अध्यक्ष बनने का, लेकिन उन्होंने अस्वीकार कर दिया और पहले से वह उपाध्यक्ष के पद पर है ही। अब देखना होगा कि बीजेपी आलाकमान vasundhara raje के लिए क्या कोई सोच विचार करते हैं या फिर नहीं, या फिर वह सीएम भजनलाल की मुश्किलों को बढ़ाती हुई नजर आएंगी, क्योंकि अटकलें तो ये तक तेज हो गई कि अपने विधायकों के साथ मिलकर कहीं वह बगावत करके नई पार्टी का गठन ना कर ले। देखते हैं कि आखिरकार vasundhara raje क्या कोई अहम फैसला लेती है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही, बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।